कि अजय को एक्सेल कॉंटेक्स कोई भी एक्सेल में से आप फोन के कॉंटेक्स कैसे अपने फोन के अंदर ले सकते वह देखेंगे फिर एक्सपोर्ट पिक करना सीख लेंगे तुई बहुत ही ईजी है इसके अंदर जी मेल की टेक्नलोजी टायम करते है हमारे फोन के अंदर जब हम लॉग इन करते हैं तो हमारे गौंटेक्स कोई भी एक मेल के ऊफर पर हमारा फोन स्टार्ट किया हुआ है इसके अंदर फोन के अंदर हम ये कॉंटेक्स के अंदर चले जाते हैं कॉंटेक्स के बटन के उपर क्लिक कर दिया यहां कॉंटेक्स आ गया कॉंटेक्स के उपर क्लिक कर देखा हमारे सब कॉंटेक्स है इसको हमको ले जाना है फोन के जोगे तो यह अलग अलग आकाउंट देख रहा है यहां पर अपर कंफीग्र कउंट्स लिश्ट उसके अंदर जाएंगे तो यह यहा पर यह जी मेल देख रहा है की नियदकphones यह जंगल हर एक फोन के अंदर यह होता है। यह वहां से डेटा जाता है। सिंग किया हुआ डेटा रहता है, तो सिंपल है, mail के अंदर, आपका contact की detail चली गई वहां से आपके phone के अंदर आ जाती है। तो अब Excel के अंदर से phone के अंदर कैसे जाना है तो पहले हम सिखेंगे कि Excel में से आपके Gmail के अंदर data कैसे जा सकता है ये सिखने के अंदर तुरंती पता जल जैसे Gmail में चला गया वो तो synchronize किया हुआ ये आपके phone के अंदर वो सब contact number सीधा दिखाए देंगे तो Excel में से Gmail के अंदर कैसे data जाता है वो हम सीख लेते हैं आज सबसे पहले हम ये चालू करते हैं ये देखो ये हमने ये Excel के एक sheet बना के रखे वे जिसके अंदर कुछ नाम है और कुछ mobile के number है तो ये पूरा blank sheet है हम आपको यहाँ पर आप कितने भी नाम और number store कर सकते हैं आप even group भी बना सकते हो अलग-अलग तो ये हमारे Excel के sheet है जिसको ये नाम दे दिया है contact numbers अब हम चले जाते हैं यहाँ पर हमने एक हमारा Gmail का account open कर दिया है ये Gmail है हमारा routine में जिसके अंदर हम चले जाते हैं आपको बता देते हैं यहाँ पर ये mail ही खोल देते हैं तो कि आपको पत चल जाए कि इसको open कैसे करना है तो ये मैंने यहाँ पर ये मेरा Gmail open कर दिया है अब यहाँ पर ये email Gmail के अंदर यहाँ पर ये देखो ये 9 बटन दिये गये हैं right top corner के अंदर वहाँ पर click करने से इस तरीके से ये screen खुल के यहाँ पर Google के सबी products दिये गये हैं यहाँ पर ये contacts दिखा हुआ है दोस्तों ये देखो context के उपर click करने से ये हमारे phone के अंदर ये Gmail ये sync किया हुआ है तो उसका contact दिखा रहा है अभी कुछ भी नहीं है मैंने पूरा blank आपको वीडियो दिखाने के लिए किया हुआ है यहाँ पर अब मैं एक create contact दबाऊंगा एक contact बनाऊंगा test तो ये नाम लिख दिया last name लिखना है company name Gmail 4 नमबर डाल देता हूँ 98985 98985 करके एक नमबर डाल दिया कुछ note डालना है तो डाल दिया बाकी के सब fields भी आप यहाँ पर open कर सकते ये मैंने यहाँ पर दबा दिया save तो ये एक contact create हो गया इससे हमको export की अंदर हमारा एक tool मिलेग ये देखो एक contact बन गया अब यहाँ पर ही है देखो यहाँ पर import है export है तो सबसे पहले हम export करेंगे ताकि हमको CSV फाइल का format मिले कि कहाँ पर data copy paste कैसे करना है तो ये हमने CSV ले लिया यहाँ पर Google CSV ही रखना है यहाँ पर ये जितने contact गया गया है मैंने export का button दबा दिया ये दे जाता है save दबा दिया तो ये मुझे ये फाइल यहाँ पर मिल गई देखो तो मैं ये फाइल को यहाँ पर लेके आता हूँ context ये देखो तो ये format आ गया ये format के उपर मैंने double click किया ये देखो यहाँ पर ये taste नाम आ गया है आप देख पाओगे यहाँ पर given name है नेम है तो जो हमने नाम टाइप किया है वो यहाँ पर आ जाता है और ये यहाँ पर ये इसका देखो ये group भी आ गया my context और ये phone 1 के समझ में आए इसलिए मैं ये compulsory fields जो है जिसके अंदर data आ गया उसको मैं ऐसे yellow कर देता हूँ अब मुझे मेरे पास जो data है context numbers के अंदर वो मैं यहाँ पर ले लिया मैंने यहाँ पर ये copy कर लिये नाम copy और यहाँ पर ये मैं google की जो sheet आई हुई है वहाँ पर मैं paste कर रहा हू paste कर दिया इसको भी copy कर दिया यहाँ दूसरे column में भी paste कर दिया अब यहाँ पर मैं चला जाता हूँ यह कौन सा row है last row तक मैं ऐसा yellow कर देता हूँ ताकि मुझे data जब drag and drop करना पड़े तो मुझे समझ में आ जाए यह मुझे my contacts यहाँ तक ले आना है अब यह numbers है जो मुझे copy paste करने हैं तो मैं यहाँ पर फिर से मेरे contact numbers में चला गया यहाँ पर दबा दिया मैंने copy और इसको minimize करके यह वाली google की sheet को मैंने open कर दिया और यहाँ पर मैंने कर दिया paste तो यह number आ गया दोस्तों अब मुझे यह पहली रोका तो कुछ काम नहीं है तो मैंने यहाँ पर यह delete का button दबा देता हूँ यह delete हो गया यह context की sheet मेरी save हो गई इसको बन कर देता हूँ यह CSV फाइल है तो पूछेगा इसको yes दबा दिया यह दोनों फाइले मेरी बन दो गई यह context है यह CSV फाइल है इसको अब मैं import करूंगा तो मैं यहाँ पर यह फिर से चला गया कुछ नहीं है यह पर यह import का button है यह दबाए select file के अंदर मैंने डेस्टेप के ऊपर save किया हुए तो यहाँ पर मैंने मैं डेस्टॉप कर लिया context से लेक्ट कर लिया open दबा दिया और यह import का button दबा दिया quickly पल है, ये देखो, ये सब context यहाँ पर ये दिनेज भी आ गया, माहेज भी आ गया, नरेज भी आ गया, परेश भी आ गया, सब के context नमबर भी यहाँ पर आ गये. अब यह already हमारे phone के साथ sync किये हुए तो यह हमारे phone के अंदर यह data अपने आप आ गया तो देखा दोस्तों आपने कितना easy है Excel में से phone में data लेना अब यही है phone का data आपका Excel के अंदर कैसे लाना है तो भई यही है आपका यह Gmail यहाँ पर से open कर लो Gmail के अंदर यहाँ पर context में चले गया हो यह खुल जाएगा export का button दबाओ गई यहाँ पर तो यह देखो यह सभी context आप export का button दबा दिया तो यह देखो यहाँ पर यह context one करके यह sheet बन गई यह आप देख पाओगे कि यही open करते हैं हम यहाँ पर से ही सीधा तो यह देखो यह sheet open हो गई यहाँ पर और सब numbers भी आपके यहाँ पर आ गई यह देखो nine one ऐसा दिख रहा है इसको ऐसा double click करके column को बड़ा करने से आपको दिखता है यहाँ पर यह देखो group भी अपने आप बना दिया यह देट को transfer किया हुआ यह data है आप बाद में import करने के लिए इसका नाम change भी कर सकते हो तो export और import कितना easy है वो आज हमने इस video के अंदर सीख लिया जो हमारे google के ही दूसरे products के video है जो यहाँ पर सभी products के video हम बना के देने वाले हो और काफी सारे videos हमने दियो है सब products काम के है तो यह context का यह जो tool है वो हमने आपको दिखा दिया thank you very much